अगर किसी देश ने अपनी अर्थ विवस्था को दुनिया की सबसे तेजी से ग्रो करने वाली अर्थ विवस्थाओं में शामिल किया है तो वो है चाइना 13.6 trillion dollar की economy के साथ चाइना दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थ विवस्था है लेकिन चाइना की ग्रोथ का ये पहिया थोड़ा धीमे होते नजर आ रहा है चाइना की अर्थ विवस्था की ग्रोथ को जहां अमेरिका जैसे बड़े-बड़े देश भी नहीं रोक पाए वहीं एक वाइरस ने इसे जटका दे दिया है इस वाइरस का असर जहां चाइना के आम लोगों की जिन्दगी पर देखने को मिल रहा है वहीं चाइना की अर्थ विवस्था पर भी इसका काफी गहरा असर देखने को मिल रहा है नमस्कार मैं हूँ भुपेंद्र सोनी और आज किस्सा आज तक पर मैं आपको बताऊंगा की करोना वाइरस का असर आखिर चाइना की एकॉनमी और ग्लोबल एकॉनमी पर क्या पड़ रहा है और साथ ही भारत की एकॉनमी के लिए इसके क्या माइने है सबसे पहले बात करते हैं चाइना की चाइना की अर्थविवस्था सबसे जादा निभर करती है मैनुफेक्चरिंग पर फिर चाहे वो कार हो, मोबाइल हो, कंजूमर गुड्स हो या फिर कुछ और इसे आप इस तरह से समझ सकते हैं कि आपके इर्द गिर्द कोई ना कोई ऐसी चीज जरूर होगी जिस पर लिखा होगा Made in China मैनुफेक्चरिंग के बाद इन चीजों को दूसरे देशों में एक्सपोर्ट किया जाता है यानि अगर ये मैनुफेक्चरिंग रुकती है तो एक्सपोर्ट में भी कमी आएगी और उन देशों में भी नुकसान होगा जहां पर ये चीजे बेची जाती है करोना वाइरस की वज़ा से चाइना में जादातर इंडस्टीज बंद कर दी गई है कार बनाने वाली कमपनियों ने अपने प्लांट बंद कर दिये हैं मोबाइल की प्रोडक्शन भी रुक चुकी है और चाइना में एरपोर्ट खाली हो चुके हैं करोना वाइरस की जहां से शुरुआत हुई उस वहान सिटी की ही बात करें तो यह शहर ओटोमोटिव इंडस्ट्री का हब है जहां गाडियों के पार्ट्स आदी बनाए जाते हैं यही नहीं चाइना की टॉप 10 युनिवर्सिटीज में से दो युनिवर्सिटीज वहान में ही हैं फॉरण कंपनियों के लिए यह शहर काफी एहम है DHL's Resilience 360 Index की माने तो वहान में 50 प्रतीशत manufacturing, automotive industry से जुड़ी है और 25 प्रतीशत technology से कोरोना वाइरस की वज़ा से चाइना की tourism industry पर भी काफी गहरा असर देखने को मिल रहा है नए साल की शुरुआत में जहां ये टूरिस्टों का सीजन होता है वहीं लगभग जादा तर international airlines ने चाइना के लिए अपनी flights बंद कर दी है एक report के मताबिक चाइना में टूरिस्टों की संख्या में लगभग 55 प्रतीशत की कमी आई है वहीं consumer goods की बात करें तो चाइना में consumer goods पर भी काफी गहरा असर पड़ा है वहीं domestic food market की बात करें तो इस पर भी वाइरस की वज़ा से चाइना में काफी असर पड़ा है अब बात करते हैं चाइना के GDP growth rate की बीजिंग के आंकडों के मताबिक साल 2019 में चाइना का GDP growth rate 6 प्रतीशत रहा था और अमेरिका के साथ पिछले साल trade war के बाद इसके अब और बहतर होने की उम्मीद थी लेकिन करोना वाइरस के बाद GDP growth rate 5 प्रतीशत रहने की उम्मीद की जा रही है ग्लोबल कम्पनियों की बात करें तो कई ऐसी कम्पनिया है जो चाइना से supply पर निर्भर करती है एपल को ही लें, तो ऐपल के 800 global suppliers हैं जिनमें से 299 प्रतीशत secret tvs चाइना में ही बनते हैं यूरोप और America में Car Manufacturing Industries पहले ही शोटेज होने की बात कह रही है वहीं हुंडाई की बात करें तो इस कंपनी ने चाइना से आने वाले स्पेर पार्ट्स की कमी के चलते साउथ कूरिया में अपनी प्रोडक्शन बंद कर दी है यहीं नहीं अमेरिका की सबसे बड़ी कार कंपनी जनरल मोटर्स ने भी आन्शिक तोर पर प्रोडक्शन बंद कर दी है जापान की बात करें तो चाइना जापान की मशीनरी, कार, ट्रक और टेकनोलोजी का काफी बड़ा खरीदार रहा है ऐसे में चाइना में करोना वाइरस से हो रही दिक्कतों के चलते जापान में भी बिजनस और एकॉनमी पर असर पड़ सकता है अब सबसे एहम सवाल भारत का क्या Automobile सेक्टर की बात करें तो भारत अपने electronic products, engineering products और chemical आदी चाइना से ही import करता रहा है लेकिन चाइना में बन रही स्थिती के चलते इनके दाम बनने की उम्मीद की जा रही है जिससे पहले से ही दिक्कतों में चल रहे Automobile सेक्टर पर और गहरा असर पड़ने की उम्मीद की जा रही है भारत के tourism पर भी इसका काफी असर देखने को मिल सकता है क्योंकि 2019 में भारत में आने वाले टूरिस्टों में से 3.1-2 प्रतीशत टूरिस्ट चाइना से ही थे चाइना भारत का एक बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर भी है साल 2019 में भारत के कुल इंपोर्ट में से 14 प्रतीशत इंपोर्ट चाइना से किया गया था वहीं कुल एक्सपोर्ट में से 5 प्रतीशत एक्सपोर्ट भी चाइना को ही किया गया था कोरोना वाइरस से पैदा हुई स्थिती के चलते इंपोर्ट एक्सपोर्ट की फिगर्स में भी कमी आने की आशंका है यही नहीं भारत की diamond industry को भी इससे काफी नुकसान हो रहा है पेरा सीटा मोल जैसी आम दवाई में यूज होने वाली ड्रग जो चाइना से इंपोर्ट की जाती है उसका दाम भी पिछले 10 दिनों में दोगना हो गया है बाकी रही बाद चाइना से आने वाले mobile या technology की तो इनकी shortage भी हो सकती है जिसके चलते इनके दाम बढ़ने की उम्मीद भी की जा सकती है लेकिन भारत के लिए जहां कुछ नुकसान है वही इस थिती का भारत को फाइदा भी मिल सकता है जैसे global buyers, ceramic, home bear, fashion और lifestyle products के लिए चीन की जगा अब भारत की और अपना रुक कर सकते हैं और वही चाइना की local production प्रभावित होने के कारण भारत, chemical, petroleum, agricultural, engineering goods और plastic जैसी चीज़े चाइना को export भी कर सकता है यही नहीं चाइना में चल रही स्थिती के चलते कच्चे तेल के rate में कमी आ रही है जिसका फाइदा भारतिय बाजार को मिल सकता है अगर आपको यह किस्सा पसंद आया हो तो इसे like, comment और share करना मत भूलिएगा और जानकारी से भरे ऐसे ही और वीडियोज देखने के लिए आप YouTube पर search कर सकते हैं हमारा show किस्सा आज तक